जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे tax audit के बारे में, क्या tax audit की लिमिट है, क्या ड्यू डेट्स हैं, क्या पेनल्टीज़ वगैरह है, और भी क्या क्या फॉर्मेलिटीज़ हमें tax audit में करनी पड़ती है। असेसमेंट ईयर 22-23 के बारे में हम बात करेंगे, जिसे कि फाइनेंशियल ईयर 21-22 भी बोलते हैं। 31 मार्च 2022 को जो आपका साल खत्म हुआ है उसके लिए आपको ऑडिट करवानी है। आपको पता होगा दोस्तों, दो तरह के टैक्स पेयर होते हैं, एक तो ऑडिटेबल और एक नॉन ऑडिटेबल। ऐसा कोई जो पर्सन है जिसकी टर्नओवर कुछ स्पेसिफाइड लिमिट से ज़्यादा चली जाती है तो वो अपनी इनकम टैक्स रिटर्न भरने से पहले इनकम टैक्स में जो है चार्टर्ड अकाउंटेंट से ऑडिट करवानी पड़ती है उन्हें, और दूसरे not auditable जैसे सैलरी वगैरह के जो पर्सन होते हैं वो डायरेक्ट ही भर देते हैं। नॉन ऑडिटेबल की जो लास्ट तारीख थी वो 31 जुलाई थी, 31/7/2022 थी, वो निकल चुकी है। अब ये बिलेटेड या रिवाइज रिटर्न भरी जा रही है। लेकिन ऑडिट के मामले में ड्यू डेट्स की अगर हम बात करते हैं तो tax audit की जो रेट है, जो डेट है वो 30/9/2022 है। मतलब 30 सितंबर से पहले पहले आपको अपनी ऑडिट है वो करवा लेनी है एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से, क्योंकि आपको कुछ नहीं करना होता है, आपको उनको इन्फॉर्मेशन देनी होती है जो जो वो रिक्वायर करते हैं, डिमांड करते हैं, और वो अपने आप ही वो आपकी ऑडिट है वो अपलोड कर देते हैं। इसके बाद में जो ऑडिट आपकी अपलोड हो गई है उसके बाद में इसकी आईटीआर जाती है। ऑडिट आईटीआर इसकी जो है एक मंथ एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है आपको। 30/9 के बाद 31/10 तक आप अपनी जो आईटीआर है, ऑडिट वाली आईटीआर है वो भर सकते हैं। अगर आप किसी पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर हैं तब भी आपकी जो आईटीआर भरने की लास्ट तारीख है 31/10 ही है। अब हम बात करेंगे क्या लिमिट है, किसे ऑडिट करवानी ज़रूरी है। बिजनेस करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, अगर आपकी कोई टर्नओवर है तो अगर आपकी टर्नओवर 10 करोड़ रुपए तक है दोस्तों तो आपको ऑडिट करवाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इसकी एक कंडीशन है जो कि रखी गई है, आपका 95% रिसीट एंड पेमेंट, मतलब अगर आपकी 100 रुपये की 1 लाख रुपए की अगर आपकी बिक्री है तो 95,000 रुपये आपका जो इनकम और एक्सपेंडिचर है, जो आपकी रिसीट है और जो एक्सपेंडिचर है वो अदर देन कैश में होने चाहिए। अदर देन कैश का मतलब ऑनलाइन आप सेल कर रहे हो, ऑनलाइन आप परचेज कर रहे हो, तब आपको 10 करोड़ तक कोई ऑडिट करवाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इस केस में आपको 44AD का जो सेक्शन है वो ध्यान में रखना पड़ेगा, प्रजम्पटिव इनकम के हिसाब से आपको टैक्सेशन हो सकता है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, अगर आपकी टर्नओवर का जो 95% कैश में आ रहा है, मतलब अदर देन कैश में नहीं आ रहा है, तो आपकी जो लिमिट है वो 1 करोड़ रुपए है। मतलब 1 करोड़ से ज़्यादा सेल होने के बाद में आपको इनकम टैक्स में ऑडिट करवानी पड़ेगी। ये जो 10 करोड़ है ये पहले 5 करोड़ होती थी, फाइनेंशियल ईयर 21 से आपको ये 10 करोड़ दे दी है। मतलब ऐसा कोई व्यक्ति जिसकी 1 करोड़ से ज़्यादा सेल है उसको अपनी ऑडिट करवानी पड़ेगी। अगर ऐसे कोई व्यक्ति जिसकी 10 करोड़ सेल है लेकिन उसका सेल का जो कैश रिसीट और पेमेंट है वो 95% या उससे ज़्यादा कैश में नहीं है, तब वो 10 करोड़ तक ऑडिट करवाने की ज़रूरत उसको नहीं है। इसके बाद में बात करते हैं प्रोफेशनल्स की, सर्विस प्रोवाइडर की। ये पहले हमने एक करोड़ दस, एक करोड़ वाली लिमिट थी, वो तो थी जो सेल वगैरह कर रहे हैं, अपना गुड्स बेच रहे हैं।
इसके बाद में जो सर्विस दे रहे हैं उनकी जो ग्रॉस रिसीट है अगर 50 लाख से क्रॉस कर जाती है फिर उन्हें ऑडिट करवानी ज़रूरी हो जाएगी। अब सर्विस प्रोफेशनल्स के अंदर डॉक्टर, चार्टर्ड अकाउंटेंट, इंजीनियर, ऐसे कोई व्यक्ति जो अपनी सर्विस दे रहे हैं, सेल नहीं कर रहे हैं, उनको 50 लाख से ज़्यादा के ऊपर ऑडिट करवानी मैंडेटरी हो जाएगी। इसके बाद में बात करते हैं सेक्शन 44AD है incometax का। ये बोलता है कि अगर आपको ऑडिट नहीं करवानी है, आपको बुक्स ऑफ अकाउंट अगर मेंटेन नहीं करने हैं तो आप ये सेक्शन चूज कर सकते हैं। अगर 2 करोड़ तक आपकी टर्नओवर है, 2 करोड़ या उससे कम की टर्नओवर है और आपका बिजनेस है वो एलिजिबल है अगर 44AD के लिए, तब आप इस सेक्शन में जा सकते हैं और अपनी जो सेल का 6% या 8% तक आप टर्नओवर है वो नेट प्रॉफिट है वो डिक्लेयर कर सकते हैं। अब एक छोटा सा मैं एग्जांपल देना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपकी टर्नओवर, अगर आपकी टर्नओवर 90 लाख रुपए है और 90 लाख रुपए का दोस्तों गवर्नमेंट कहती है 1 करोड़ तक आपको ऑडिट करवाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपकी टर्नओवर तो 90 लाख है तो ऑडिट करवाने की ज़रूरत आपको नहीं आ रही है। लेकिन सेक्शन 44AD के अंदर आपको जाना पड़ेगा। अगर आपकी सारी की सारी सेल है वो अदर देन ऑनलाइन आ रही है, मतलब आप कैश में इसको सेल करते हैं, तो गवर्नमेंट कहती है इसका 8% हमें प्रॉफिट है वो दे दीजिए। तो 90 लाख का 8% दोस्तों 7,20,000 रुपये आपका नेट प्रॉफिट आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा। किसी भी तरह का कोई खर्चा इसमें क्लेम नहीं करना पड़ेगा। अगर आपके पास 80C वगैरह की छूट नहीं है तो 2.5 से 5 भी टैक्स देना पड़ेगा और 5 से 7,20,000 तक भी टैक्स देना पड़ेगा, काफ़ी टैक्स लग जाता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी जो मार्जिन होता है 1-2% 3% ही होता है, वो 8% कैसे दिखा देंगे। इसीलिए आपको 90 लाख की लिमिट पर भी एक ऑडिट है जो चार्टर्ड अकाउंटेंट से करवानी पड़ सकती है। तो इसलिए केस टू केस डिपेंड करता है कि आपको ऑडिट करवानी है या नॉन ऑडिट में आप जाना चाहते हैं। 1 करोड़ से ऊपर सेल है फिर तो आपको ऑडिट करवानी ज़रूरी है ही है। अगर आपकी 1 करोड़ से कम सेल है और आपका जो प्रॉफिट है आप 2.5 लाख से जो आप 8% से जो कम दिखा रहे हैं, दिखाना चाहते हैं, फिर भी आपको ऑडिट करवानी पड़ेगी। ये आपको इंडिविजुअल एच यू एफ और पार्टनरशिप फर्म है 44AD में जा सकते हैं। और एक एग्जांपल देना चाहूँगा, अगर आपकी 50 लाख रुपए सेल हुई है तो इसका आप 8% दिखाएंगे तो 4 लाख रुपए आपका नेट प्रॉफिट बनता है, 5 लाख तक कोई टैक्स नहीं है, तो आप 44AD में जा सकते हैं। लेकिन अगर आप 44AD में जाना चाहते हैं दोस्तों तो उसकी लास्ट तारीख 31 जुलाई 2022 थी। इसके बाद अगर आप ये रिटर्न भरेंगे 44AD में तो आपको लेट फीस 2.5 लाख से अगर आपके ऊपर इनकम है तो देनी पड़ सकती है। तो ध्यान रहे आपको दोनों ही केस में अलग अलग ड्यू डेट आपकी हो जाएगी। ऑडिट के मामले में 30/9 है और उसकी आईटीआर की 31/10 है और जो आपकी 44AD है उसकी 31 जुलाई है। इसके बाद में 44AD के अंदर आपने अगर एक बार प्रॉफिट डिक्लेयर कर दिया तो आपको 5 साल तक 44AD में ही डिक्लेयर करना पड़ेगा। ऐसा एक रूल गवर्नमेंट ने बनाया था। अगर आप 44AD से बाहर आ जाते हो, अगले साल ITR 3 भर देते हो, क्योंकि 44AD के अंदर जो ITR जाएगी आपकी वो ITR 4 जाती है। अगर आप ITR 4 नहीं भरते हो, एक साल भर दी, अगले साल आप ITR 3 भर देते हो तो आपको फिर 5 साल तक ITR 3 भरनी पड़ेगी, ITR 4 में आप नहीं जा पाओगे। ये रूल किस लिए बनाया था? क्योंकि गवर्नमेंट ने डिस्करेज किया था टैक्स पेयर जो बार बार स्कीम को बदलते रहते हैं, अपने अकॉर्डिंग अपने सुविधा के अनुसार जो उनको सेट बैठता है वो ले लेते हैं, कंटिन्यूसली चेंज करते रहते हैं ऑप्शन। तो इसलिए ये रूल बनाया था सेक्शन 44ADA 4 का।
कि अगर आप किसी भी स्कीम में रहना चाहते हो तो पाँच साल तक आपको उसी स्कीम में रहना पड़ेगा, बार बार आप चेंज नहीं कर सकते हैं। इसके बाद में अगर आप पिछली बार 44 एडी में थे और अगली बार आप 44 एडी में मतलब I T R four भरी थी और अगली बार अगर आप I T R three भरते हो और उसके अंदर आपने जो अपना नेट प्रॉफिट पाँच उसका ज़्यादा दिखाया था, अगर आपका प्रॉफिट है आठ परसेंट से ज़्यादा या छः परसेंट ज़्यादा दिखाया था, फिर आपका जो रूल है ये ब्रेक नहीं माना जाएगा, आप एक कंटिन्यूटी में इसको भी आप चला सकते हैं। इसके बाद में 44 ADA, जैसे 44 AD के बारे में बताया था आपको नेट प्रॉफिट का 8% या 6% प्रॉफिट दिखाना होता है, उसी तरह से अगर आप डॉक्टर, इंजीनियर, चार्टर्ड अकाउंटेंट या इस तरह का प्रोफेशन है आपका कि 44 ADA के अंदर आप फॉल करते हैं तो आपको अपने नेट प्रॉफिट जो नेट रिसीट है उसका 50% तक आपको टर्नओवर है रिसीट नेट प्रॉफिट दिखाना पड़ेगा। अब मैं एग्जांपल देता हूं आपको, अगर आपकी 20 लाख रुपए की रिसीट हुई है, अगर आप एक डॉक्टर हैं आपकी 20 लाख की रिसीट हुई है तो गवर्नमेंट कहती है उसका 50% आपको जो है नेट प्रॉफिट दिखाना पड़ेगा, 10 लाख रुपए आपको प्रॉफिट दिखाना पड़ेगा और उसके ऊपर आपको टैक्स देना पड़ेगा। अगर आप कहते हो जी मेरा नेट प्रॉफिट तो 5 लाख है, 4 लाख है, 3 लाख ही है, तब आपको एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से आपको यहाँ पे ऑडिट करवानी पड़ेगी। हालांकि आपकी जो लिमिट है वो 50 लाख रुपए तक है, 50 लाख तक आपको ऑडिट कराने की जरूरत नहीं है। हालांकि 50 लाख तक आपको 44 जो सेक्शन बोलता है हमारा ऑडिट वाला कि आपको ऑडिट करवाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको अपने नेट जो रिसीट है उसका 50% नेट प्रॉफिट भी दिखाना है। तो दोनों में से अगर कोई भी रूल फॉलो हो जाता है आपका, अगर आपकी 40 लाख रुपए की रिसीट है तो आपको ऑडिट करवानी जरूरी नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट कहती है कि इसका 50% आपको नेट प्रॉफिट भी दिखाना पड़ेगा जो कि 20 लाख रुपए हो जाता है। 20 लाख रुपए पे आप टैक्स नहीं देना चाहते हैं, आपका प्रॉफिट कम दिखाना चाहते हैं, फिर आपको ऑडिट करवानी पड़ जाएगी। इस तरह से आपको सेक्शन 44 AD और ए ए डी ए का भी ध्यान रखना है। सेक्शन 44 AE कहता है अगर आप ट्रांसपोर्टर ट्रांसपोर्टर हो, अगर आप एक पर्सन हो carrying a business of plying hiring and leasing of goods carriage and offer, अगर आप एक ट्रक वगैरह का आपका काम है, ट्रांसपोर्टेशन का काम है, और आपकी जो जो दो तरह के ट्रक होते हैं दोस्तों, व्हीकल होते हैं, हैवी व्हीकल और लाइट व्हीकल, तो अगर आपके जो टन होते हैं, टन जो उसका ग्रॉस वेट होता है उसके हिसाब से आप यहाँ पे प्रजम्पटिव इनकम में आप इनकम अपनी 44 ADA में दिखा सकते हो। 44 AE में पहले 44 AD था जिसके अंदर कि आपको 6% या 8% दिखाना होता था, 44 ADA था जिसके अंदर आपको 50% दिखाना होता था, 44 AE के अंदर आपको अगर आपकी जो गाड़ी का जो वेट है, अगर आपका मान लो 50 टन की गाड़ी है आपकी और आपको एक हज़ार रुपये पर टन का पर टन पर मंथ का दिखाना है तो पचास हज़ार रुपये महीने के आपको परजम्पटिव में दिखाना पड़ेगा और 12 महीने आपका ट्रक चला है तो साठ हज़ार रुपये आपको जो छः लाख रुपये का नेट प्रॉफिट आपको दिखाना पड़ेगा। अगर आप कहते हैं कि मेरा तो प्रॉफिट कम है, तब आपको आपको जो दोस्तों ये है कि ऑडिट करवानी पड़ेगी एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से। वहीं पर अगर आपका जो बारह टन से कम है, अगर आपका पचहत्तर सौ टन तक मान लो।
तो इस तरह से दोस्तों अगर आपका 12 टन से कम या 12 टन से ज़्यादा है तो 12 टन से ज़्यादा है तो एक हज़ार रुपये पर टन और पचहत्तर सौ रुपये पर टन अगर आपकी लाइट वेट है, अगर आपका जो व्हीकल है, तो इस हिसाब से आपको वो जो है आपका नेट प्रॉफिट आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा। इसके बाद लास्ट में दोस्तों फ्यूचर एंड ऑप्शन के बारे में भी थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा। बहुत सारे लोग शेयर मार्केट के अंदर ट्रांजैक्शंस करते हैं, इंट्राडे के अंदर, फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर, और उन्हें बाद में ध्यान में नहीं होता है कि हमें कब ऑडिट करवानी है कब नहीं करवानी है। तो एफ एंड ओ टर्नओवर का जो कंप्यूटेशन एस्पेक्ट है वो आपको ध्यान में रखना है। उसकी टर्नओवर आपको अपने ब्रोकर से जो लेनी है उसके ध्यान में रखना है। अगर आपकी 10 करोड़ तक टर्नओवर है तो आपको ऑडिट करवाने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपका लगभग 95% से ज़्यादा जो ट्रांजेक्शन होता है वो अदर देन कैश में ही होता है। लेकिन नेट प्रॉफिट का भी आपको ध्यान में रखना है कि आपका नेट प्रॉफिट कितना है, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको जो है ऑडिट का डिसीजन लेना है। अदरवाइज 1 करोड़ से ज़्यादा की लिमिट आपको मैंने बताई दी थी, उसके बाद में ऑडिट करवानी आपको ज़रूरी हो जाएगी। अगर आप ऑडिट वगैरह नहीं करवाते हैं टाइम से या करवाना भूल जाते हैं तो क्या-क्या उसके कॉम्प्लायंसेज आपको कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिल सकते हैं। सेक्शन 271 बी बोलता है इन दोनों में से जो भी कम होगा उसकी पेनल्टी आपको देनी पड़ेगी, या तो 0.5% ऑफ टर्नओवर या ग्रॉस रिसीट या 1.5 लाख रुपए, जो भी आपका कम होगा। अगर आप मान लो आपकी 5 करोड़ रुपए टर्नओवर थी और आपने ऑडिट टाइम से नहीं करवाई, ऑडिट करवाना भूल गए, तो उसका 0.5% होता है 2.5 लाख रुपए या 1.5 लाख रुपए, दोनों में से जो कम होगा, तो मतलब मैक्सिमम 1.5 लाख रुपए की पेनल्टी आपको लग सकती है। लेकिन कोई पेनल्टी आपको नहीं लगेगी, लेकिन आपने रीजनेबल कॉज दे दिया कि आप, आप ये जो आपने ऑडिट नहीं करवाई थी, क्या कारण था कि आप ऑडिट नहीं करवा पाए हैं। अगर आप ऐसा कुछ बता देते हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को और वो सेटिस्फाई हो जाते हैं तो आपकी ये जो ऑडिट की जो पेनल्टी है वो भी नहीं लगेगी। तो इस तरह से दोस्तों आपको 30/9/2022 तक आपकी ऑडिट है वो करवा लेनी है और 31/10/2022 तक आपको अपनी जो ऑडिट वाली आईटीआर है वो लगवा लेनी है। अगर आप 44AD में जाना चाहते हैं तो 31/7/2022 लास्ट तारीख थी, लेकिन अभी भी 31 दिसंबर 2022 तक आप अपनी जो ड्यू डेट के बाद भी आप बिलेटेड या रिवाइज रिटर्न अपनी जो है भर सकते हैं। और आशा करता हूँ ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी, तो इसको लाइक करना ना भूलें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके पास टाइम से पहुँचती रहे। थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।